हेलो दोस्तों, तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे pirates of the Caribbean के के बारे में, जो कि अब एक तरह से कंफर्म हो गई है कि इसके स्टोरी पर काम चल रहा है। इससे पहले हमने आपको एक वीडियो बनाकर बता दिया था कि Johnny Depp का अब Disney की इस फ्रेंचाइजी के साथ जुड़ने को लेकर क्या स्टैंड है। मतलब उसमें खुद Johnny Depp के करीबी दोस्त ने ये कंफर्म किया था कि Johnny Depp Pirates of the Caribbean की सीरीज में वापस आने का सोच रहे हैं। अब एक बड़े राइटर Craig Mazin से कंफर्मेशन आई है, जो कि इससे पहले चेरनोबिल और the last of us जैसे शो में अपने काम के लिए जाने जाते हैं। पहले वो स्कैरी मूवी जैसे फिल्मों की स्टोरी लिखते थे, लेकिन चेरनोबिल लिखकर उन्होंने अपने आप को हॉलीवुड में बड़ा राइटर बनवा दिया। अब उनसे ये बातें निकल कर आई है कि Disney उनसे pirates of the Caribbean की पूरी फ्रेंचाइजी को रिबूट करवाना चाहता था और वो ऐसा कर भी रहे थे, यानी एक स्टोरी वो लिख रहे थे राइटर्स गिल्ड की स्ट्राइक से पहले। मतलब जो कहानी लिखी जा रही थी उसमें मार्गोट रॉबी को सेंटर में रखा जा रहा था, लेकिन मार्गोट रॉबी ने उस प्रोजेक्ट से खुद को अलग कर लिया क्योंकि उनको उस कहानी में कोई दम नहीं नजर आया और ऐसे जबरदस्ती के बनाए प्रोजेक्ट पर फिर फिल्म करना ही सही फैसला नहीं था। लेकिन टेड एलियट, जो कि इस pirates of the Caribbean की पूरी फ्रेंचाइजी के राइटर है, उनको भी साथ लेकर माजिन के साथ इस फ्रेंचाइजी की नेक्स्ट मूवी को लेकर काम दिया गया था। पायरेट्स के प्रोड्यूसर Jerry Bruckheime ने भी ये बात कही थी कि वो और Disney मिलकर Johnny Depp से बात कर रहे हैं कि वो जल्दी से रिटर्न करे इस फ्रेंचाइजी में, और इस बार जो कहानी बनाई गई है उसमें स्टोरी के सेंटर पॉइंट में कैप्टन jack sparrow को ही रखा गया है। हालांकि ये स्टोरी अभी राइटर स्ट्राइक की वजह से Disney तक नहीं पहुंची है, क्योंकि वो दोनों राइटर भी इस स्ट्राइक में है, तो Disney अभी वेट की पोजीशन में है। तो अब देखना ये होगा कि स्ट्राइक कब खत्म होगी और इस स्टोरी पर कब स्क्रिप्ट लिखकर Johnny Depp को दी जाएगी। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। आपको इस वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन कैसी लगी, आप हमें comment बॉक्स में लिखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर कर।